ये स्टुडेंट, वेलकम बैक टू योर अनलाइन क्लासेज, लास्ट वाले वीडियो में हमने आरे सगरवाल क्लास 7 की मैथेमेत्रिक्स बुक का एकसरसाइज 1-1 के क्वेस्टन 1-6 आपको समझाया था, इस वाले वीडियो में हम आपको क्वेस्टन 7 से आगे की कुछ क्वेस वीडियो को देख सकते हैं कि उपर आई बटन क्लिक करके आप प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारे आज का वीडियो, यह क्वेस्टन 7, fill in the blanks, तो fill in the blanks को करने से पहले मैं उकता दू कि कुछ law दिये वेते हैं हमारी इंटेसर इन दोनों को कर लेंगे solve, तो हम प्लस करेंगे minus 41, तो उसी तरिये से जब इतना को solve करने के बाद, equal में हम करते है, minus 13 और अंदर में हमारा curly bracket है, तो यहां पर देखे, curly bracket के अंदर minus 13 और 27 था, यह इन दोनों को पहले solve करना था, बट यहां पर minus 13 जो बाहर है, 27 curly bracket के अंदर ह तो दूसरा हम कौन से number लिखेंगे, तो जाहिर से बात है, दूसरा हम minus 41 ही लिखेंगे, क्योंकि यह हमारा associative law है, कि जब A plus B plus C होते हैं, तो चाहिए हम A और B को पहले plus करें, या चाहिए B और C को हम plus करें, answer हमारा C नहीं आता है, तो यहां पर हमारा answer क्या हो जागा minus 41, ठी बहुत easy है, मैं तो जो difficult question उसमें आ जाता हूं, जैसे question number 5, मैंना 4 तक तो बहुत आसान है, आपको same to same जो इधर number दिया हुए left में, उसी number को right में आप उतार देना है, हमारे question number 5 में, यहां पर हमारा पास 72 दिया हुए minus में, और कहा रहा है कि 72 minus वाले number पे, कितना add करें कि वह answer है, तो किसी number में, कितना add करते हैं कि वही number answer आता है, तो zero add करते हैं, तो वही number answer आता है, इसलिए यहां पर zero हो जाएगा, then यहां पर हमारा पास question number 6 है, उसमें यहां पर कुछ नहीं दिया, add करने के लिए, बस आपने अगर last know, लेकिन वीडियो देखा होगा, जाप मैंने आपको detail में rule समझा है था, मैंने आपको बताया था न, कि bracket जब open होता है, तो जो दो sign होते हैं, वो केवल एक sign रहा जाते हैं, और sign हमारा आपस में change होता है, जैसे अगर दो negative sign है, या दो positive positive है, तो positive का sign रहा जाता है, और दो different sign है, एक positive और negative है, तो sign negative कर रहा जाता है, तो यहाँ पे दो same sign है, minus minus, और minus minus क्या होता है, प्लस होता है, या एंसर आएगा हमारा plus 83, इसको प्लस 83 लिखे है, या केवल 83 लिखे है, वो दोनों answer आपको सही है, यानि कि इसको भी प्लस 83 काते है, और इसको भी प्लस 83 ही का जाता है, अगला दिख लेते है, question number 7, यहाँ पे minus 60 में हम कितना minus करें, कि answer है, हमारा minus 50 थे, अब ध्यान दीजिए, sorry 59, तो अगर हम यहाँ पे क्या लिखे है, plus 1 लिखते है, तब यह क्या हो जाएगा, देखिए अगर हम यहाँ पे plus 1, पहले बहुत को minus 1 लिखे दिखाता हूँ, ठीक है, तो यह अगर हम लोग यहाँ पे minus 1 लिखते हैं, तो यह हो जाएगा minus 60, ठीक है, यह minus का sin है, और bracket के अंतर हो जाएगा minus 1, तब यह क्या बन जाएगा minus and minus plus 1, 개인 होले नबर में minus का sin है, इसमें minus का сним है, लिखना घिरा को स्टैना वंरृ ने मैं तो आपका यहां धाक नहीं अलाम पर दिमाग है थोड़ा सो erkennen किल यहां से हंचेज़ भाग नियु सल भाता है युड़ा सा रोड़ा से वस्तुराव स्वस्तिरम है और युड शाम, युटेगा, मैं किवाल आपको concept समझाऊंगा थोड़ा सा महनत आपको खुद करना है मैं पूरा answer यहां पर आपको छापने नहीं में बोल रहा हूं कि पूरा answer आप मेरा देखके प्रेयर में छाप दीजिए यह रड लिजी answer को आप concept समझेए क्योंकि concept is power then आप उससे related खुद से questions solve करके हो देखिए अगर मैं कुछ questions पूरे बता देता हूं तो उससे related आप खुद से question solve करके उन्हें की कोशिस कीजिए ठीक है अब चलते हैं question no.8 में हमारे पास जो कि दिया हुआ है simplify यानि यह बड़ा से एक numbers दिया हुआ integer का plus minus 7 में इसो simplify करना है दोनों curly brackets को आपस में हम पहले solve करेंगे जैनि इसके अंदर में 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 दोदिया हुआ curly bracket के लिए उसको solve करना और बीच में plus का साइन है तो भी एंसर आहिए उसको आपस करने है तो वो बार में दिखा जागा कि प्लस होता है की minus बस साइन यहां पर ब्लस हम सॉल्व कर लेते हैं करिले ब्र्चेट इंदर वाला तो यह क्या हो जागा हमारा —13 और करिले के अंदर यहाप यहाप है — 27 नहीं के लिए कि यह आपनम और क्या पाता है कि यह दो Sin को पहले हम Chane pays करेंग he एक sign में convert करेंगे, दो sign आपस में solve नहीं होते हैं, तो हम bracket open कर लेते हैं, तो curly bracket में भी रहने देते हैं, minus 13 हो जाएगा इसे state में, यह minus और यह minus क्या मिलके बन जाएगे, plus बन जाएगे, जैसा कि मैं आपको last video में detail में समझाया था, और यह 27 हो जाएगा, और यह curly bracket हमारा close हो ज कर लेना है, और sign change कर लेना है, अगर minus का है, तो plus हो जाएगा, इधर भी minus हो, तो plus हो गया हमारा minus minus, अब आते हैं हम इसको solve करने पे, कि इसका answer कितना हैगा, तो एक number यह minus में है, और जो दूसरा number है, वो plus में है, तो minus और plus, जल्दीस बते हैं, क्या होता है, minus होता है, जो negative और एक positive number है, यह अपोजिट sign वोले numbers है, तो negative होगा, minus होगा, और अगर सेम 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 साइन वाले number है, अगर दोनों minus में रते हैं, तो plus होता, यह मैंने आपको अच्छे से समझा रहा है, लास वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा, तो पहले उसको देख लिएजे, आप question मतलब, तो यहां पर हमारा, अब यह minus हो, यह plus minus होगा, minus कर लेते हैं, 7 में से 3 minus हो, तो 4, 2 में से 1 minus हो, 1, आग यह 14, अब हम क्या देखते हैं, third step में, कि plus का sign लगेगा, कि minus का sign लगेगा, तो बड़े लिए number में किसी का sign था, plus का था, तो answer में भी plus का sign रहेगा, clear, यानि इ minus 25 हो, और plus 40 है, फिर से minus और plus आगिया, तो फिर minus हो जाएगा, जल्दी स minus कर देते हैं, 10 में से 5 minus होगा, तो हो जाएगा 5, यह 3 बज़िया कैरी देने के बाद, तो 3 में से 2 minus हो, तो 1, ठीक है, अब यह plus में रहेगा, कि minus में रहेगा, यह चेक कर लेते हैं, तो बड़े प्लस में, कि यह दोनों simple plus में थे, इसका मतब simplify करने के बाद हमारा answer आ रहा है, 29, इस तरीके साब कि इसको solve करना था, चलिए, कुछ और question से देख लेते हैं, question number 9 हमारे पस क्या है, find 36 minus minus 64 and minus 64 minus 36, are the equal, क्या दोनों equal है, यह इनको पहले answer निकालना है दोनों का, और अपने को य अपने को यह करना था, तो मैंने first step करके इसको लिख लिए है, कि first step में हम 36 minus minus 64 करेंगे, तो इसको solve कर लेते हैं, कितना हैगा, तो 36 में से minus करना है, यहाँ पे देखे, minus का sign यहाँ भी है, और यहाँ भी minus का sign है, तो फिर दो हम bracket open करके sign change कर लेंगे, यानि केवल एक sign लगा तो हो जालेंगे, तो हो जागा 36, और minus minus क्या हो जागा, plus 64, clear, तो 36 और 64 को add करेंगे, तो हमारा 6 और 4, 10 का 0 करेंगे 1, 6 और 1, 7 और 3, 10, यानि कि 100 इसका answer आएगा, और plus में answer आएगा, इसका 36 minus minus 64 हो गा, हम अब second step में, इस एड़ आप second step इस तरीके से भी लिख सकते हैं, तो हम open कर लेते हैं bracket को, तो यह minus 64 का, यह minus 64 ही रहेगा, क्योंकि इसके left में कोई भी sign नहीं दीख रहा भी यहाँ पे, तो यह minus 64 रहेगा, actually में यहाँ एक sign रहता है, उसके बारे मैं आपको आगे चल के बता हूँ, जब ज़रोत पड़ेगी, तो यहाँ पर अगर simple number दिया और यह भी number minus में है, तो minus और minus का हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो 64 और 36 यहाँ प्लस करते हैं तो कितना आता है, 100 आता है हमारा answer, ठीक है, यहाँ भी 100 आया, यहाँ भी 100 आया, बट यहाँ पे हमारे पास देखिए, अब sign हम चेक करते हैं, तो बड़े और नमर में sign किसी किसी का है, minus का है, तो answer में minus का sign लग जाएगा, तो यह वाला जो हम solve करते हैं, तब क्या होता है, minus 100 और यह थरह वाला, plus 100 आ रहा है, तो दोन equal है, क्या, नहीं है न, तो यहाँ पे आप last में statement में लिख दीजेगा, no, they are not equal, okay, इस तरीके साब को last में statement भी चाहेगा, आप लि is equal to minus 8, B is equal to minus 7 and C is equal to C, verify that A plus B plus C is equal to A plus B, है न, plus C, यानि कि अपने को यही बस verify करना है, कि यह जो हमारे पास दिये वे नमबर, वो associative law जो होता है, addition का, उसको follow करते हैं, ठीक है, यह अपने को यहाँ पर verify करना है, कैसे इसको solve करते हैं, कैसे verify करते हैं, यह मैं चलिए आपको value अपने को यह equation verify करना है, तो इसको देखें, verify करना का तरीका क्या है, कि जो equal के left side में जो है न, उसको पहले solve कीजिए, तो हम इसको left hand side वाले को left hand side, यानि short part में LHS करते हैं, full form में left hand side, यह मैंने आपको classics में समझाया था अच्छे से, तो यहाँ पर अब इसको हम लोग solve कर लेते हैं left hand side वाला को, यानि यह plus B पहले करेंगे, और जो answer है उसमें C को add करेंगे, तो A के जगा में आप value रख दीजी, यह का, कितना A का value, minus 8 है, plus का sign, plus का sign लगा दीजी, B का value कितना है, minus 7 है, तो उसको हम bracket में करके minus 7 लिखेंगे, इस तरीके साब किसको करना है, अब उस को put किया, अब इसको solve करेंगे जल्दी से, यह क्या हो जागा bracket के अंदर minus 8 का minus 8 ही रहेगा अभी, यह plus और यह minus, मिलके क्या बन जाएंगे, minus 7, ठीक है, और बाहर में plus ठीक साभी रहने देना है, अपने को, यह number में minus में है, minus 8 और 7 में में है, तो minus और minus क्या होगा, plus हो प्लस कर दीजवाब 6, यानि हमने पहले अब A और B को plus किया, अब हम 6 को उसमें, यानि C को plus कर रहे है, तो actually में यहाँ देखिए, minus है, और यह plus में है, तो plus और minus क्या हो जाएगा, minus हो जाएगा, 15 में से 6 को minus किजिए, कितना answer आएगा, 9 answer आजाएगा, ठीक है, और बड़े अब लिखे है, RHS, यानि right hand side, माव अपने को क्या दिया हुआ है, A दिया हुआ है, plus करना है, B plus C करने के बाद, यानि ये को बाद प्लस करना है, तो एक क्या है, हमारे पास minus 8 है, उसको लिख लेते हैं, plus का sign लगाते है, bracket के अंदर B यानि की minus 7, plus C यानि की 6, पूरा अपने अबने बस number का value put किया है, इसको अब जली से solve करके देखने कितना answer आता है, मामारा, तो ये minus 8 का minus 8 ही रहेगा अभी, अभी तो अपने को bracket के अंदर उलेको solve करना है, तो bracket के अंदर देखिए, अभी minus में answer आ रहा है, क्यों आ रहा है, क्यों कि 7 minus में है, और 6 plus में है, minus और plus क् minus हो जाएगा, ठीक है न, यानि 7 में से 6 minus हो जाएगा, तो कितना answer हैगा, 1 answer हैगा, और बड़े ओले number में sign किस इसका है, minus का है, तो sign minus कही रहेगा, clear, तो इसको हम अभी bracket में रहने देते हैं, यो कि एक plus का sign बाहर में पहले से है, और अंदर में minus का sign आ जा रहा है, तो हम यह लहाँ भी minus है, और यह भी minus है, तो minus minus क्या होता है, प्लस होता है न, तो 9 और 1 कितना हो जाएगा, sorry, 8 और 1 कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा, और बड़े ओले number में sign किस इसका है, minus कहा है, तो sign minus की रहेगा, इसका मतलब जबने right वाले side को solve किया, तो भी minus 9 नहीं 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 और यही बस इतना लिक्या आपको verified लिख देना है, समझाया है बात न, अगर आप fair में solve कर रहे हैं, या exam में solve कर रहे हैं, तो इस तरीके से हैं, बस यह चोटा सा trick था, और इसी तरीका था, trick क्या है, यह तरीका है, method है, इसी तरीका है, इसी तरीका को question number 11 को भी solve करना है, च not equal to, याप equal के बाद उसको cut किया गया है, यानिकि इसका मतलब उतना not equal, b minus a, यानिकि जब हम लोग a में से b को minus करते हैं, तो जो answer आता है, वो equal नहीं रहता है, जब हम b में से a को minus करते हैं, तब, ठीक है, यानि पहले आपको minus 9 से minus करना है, minus 6, ठीक है, left hand side वाला, इसको मतल तब a minus b लिक करके solve करना है, value को put करके minus 9 और minus 6 को clear, उसी के बाद RHS लेकर के आपको b में से a को minus करना है, यानिकि minus 6, minus, minus 9 करना है, और फिर आपका देखिए का answer equal आया गहीं नहीं, तो फिर आप उसको, जब अगर answer equal आता है, तो आपका answer गलत है, जैसे हमारा answer equal आना था, इस आज में इसी तरीके equation को लिखेगा और लिखेगा verified, कि जो हमारा left hand side है, जो right hand side है, वो equal नहीं है, तो question number 11 को इस तरीके से solve करना था, अब आते हम question number 12 में से, यहां पर हमारा पास क्या दिय हुआ है, यह question number 12 से लेकरके 16 तक का मैं एक next video बना दूँगा, यह 15 minutes का video हो गया है, तो मैं चाहूंगो कि आप उसको अच्छे से समझे, question number 12 से 16 तक को, तो इस video के लिए इतना ही, thank you for watching, अगर आपने last videos नहीं देखे हैं हमारे, तो नीचे description में link दे रखा है मैंने, वहां से जा करके देख सकते हैं, यह उपर i button में click करके भी देख सकते हैं, thank you